तो गुरू लोग Transformers Rise of the Beast रिलिज हो गया है ठेटर्स में Transformers यानि की एक ऐसा रोबोर्स जो कार ये ट्रक में Transform हो सकते है जो अपनी पहचान सुपा कर इंसानों के बीच में रहते है Autobots कहे जाने वाले अपनी तरह के इस अनोखे रोबोर्स पर बनी Transformers फ्रेंचाइजे भारतिया दर्सकों के बीच में काफी पॉपुलर है इस फिल्म को स्टीवन केपल जुनियर ने डायरेक्ट किया है तो कैसी है ये फिल्म आये जानते है फिल्म की कहानी बहुत समय पहले के दोर में सुरू होती है जहां एक खौफनाक डेविल यूनिकोर्न अपनी भूक मिटाने के लिए नए नए ग्रोहों पर तबाही मचाना चाता है दूसरी दुनिया का दर्वाजा खोलने के लिए उसे एक चाबी की जरूरत है जो मैकसिमल्स के पास है यूनिकोर्न उस चाबी को लाने के लिए अपनी फौज को भीचता है लेकिन मैकसिमल्स का मुख्या अपनी कुर्बानी देकर बाकी साथियों को चाबी देकर भगा देता है इसके बाद फिल्म की कहानी सीधे 90 के दसक में पहुंच जाती है जहां एक महिला वैग्यानिक को चुपाई हुई चाबी मिल जाती है इसके बाद सुरू होती है उच चाबी को पाने की जंग एक और आटो बोड्स उच चाबी की मदद से अपनी दुनिया में वापत जाना चाते है तो दूसरी और यूनिकॉर्ण उसकी मदद से और ज्यादा ताकतवर बनना चाता है इसी दौरान आटो बोड्स को एक ऐसे इंसान का सास मिलता है जो की यूनिकॉर्ण से अपनी दुनिया को बचाना चाता है Autobots को प्रिथवी पर चिप कर चाबी की रक्षा कर रहा है Maximal's का भी पता लगता है Unicorn के खिलाब जंग में इंसान Autobots और Maximal से कंदे से कंदे मिला कर एक दूसरे की मदद करते है अब लाश्ट में कौन जीता है और आगे क्या क्या होता है ये सब जानने के लिए आपको ये फिल्म देखना पड़ेगा Transformers franchise की फिल्मों के चाने वालों के लिए ये फिल्म एक ट्रीट की तरह है इसमें Autobots और Maximal के एक्शन सिंस आपको हैरान कर देगा इसके अलावा फिल्म या मैसेज भी देता है कि अगर दो लोगों का दिस्मन एक है तो आपको एक टीम बना कर उसका मुकाबला करना चाहिए फिर चाहे आप इंसान हो या रोबो फिल्म की कहानी सुरुआज से ही आपको बांध लेती है जिसे देखने में मज़ा आ जाता है फिल्म का VFX, CGI और एनिमेशन काफी गजब का है जिसे देखने पर सभी चीज़े रियलिस्टिक फिल होती है इन्ही सभी फिल्मों से हमारे इंडियन एनिमेशन कमपनी वालों को कुछ सीखना चाहिए इनसे की एक रियलिस्टिक एनिमेशन कैसे किया जाता है आदिपुर्स मैं तुम्हारी बात कर रहा हूँ और एक तरह से देखा जाये तो हम सभी लोग हॉलिवट की फिल्में देखकर ये तो पता चल गया है की VFX और CGI होता क्या है अगर हमने ज़्यादा तर हॉलिवट के फिल्में नहीं देखे होते तो आदिपुर्स के इस VFX को भी अच्छा समझते खैर मुवी पर वापस आते हैं ये फिल्म आपको जरा भी बोर नहीं करेगा फिल्म का एक्सान एडवेंशर और बीजियाम आपको आपके सीड से बांधे रखेगा इस फिल्म में एक मिड क्रियेट सीन है और लास्ट में दिखाया जाता है कि ये फिल्म एक यूनिवर्स बनने वाला है और इस फिल्म में कोई भी नूडिटी या वलगर सीन बिलकूल भी नहीं है तो आप लोग इस फिल्म को अपने परिवारवालों के साथ में जरूर देख सकते हो तो आप लोगों को ये फिल्म कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बतहईएगा और ऐसे फिल्मों के रिव्यू के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राब करें मिलते हैं नेस्ट वडियो में, बाई